नमस्कार साथियों, मैं रजनीश आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने favourite YouTube channel Quick I Q Study पर। देखिए, R R B N T P C C B T one का जो एग्जाम चल रहा है, तो आज पच्चीस जनवरी के फर्स्ट शिफ्ट का एग्जाम समाप्त हो चुका है। तो फर्स्ट शिफ्ट में जितने भी क्वेश्चन आए हैं आज हम इस वीडियो में आपको डिस्कशन करने वाले हैं आंसर के साथ। तो वीडियो को आप लोग लास्ट तक देखिएगा क्योंकि बहुत सारे क्वेश्चन मैंने इस वीडियो में सिलेक्ट किया है जो कि स्टूडेंट्स के द्वारा भेजे गए थे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। आज का पहला क्वेश्चन पूछा गया था, I L O का हेडक्वार्टर्स कहाँ है। सबसे पहले समझिए कि I L O means होता क्या है। I L O means होगा इंटरनेशनल लेवल ऑर्गेनाइजेशन, ठीक है। तो I L O का जो हेडक्वार्टर्स है जेनेवा में। जेनेवा कहाँ है? तो स्विट्जरलैंड में है, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। आ, एक क्वेश्चन पूछा गया था आज के शिफ्ट में कि कोलेरू झील कहाँ है। तो कोलेरू झील जो है सो आंध्र प्रदेश में है। कहाँ है? आंध्र प्रदेश में। इसका सही आंसर होगा आंध्र प्रदेश। अगला क्वेश्चन है कि वायु दाब किससे मापा जाता है। तो वायु दाब जो है सो बैरोमीटर से मापा जाता है मापा जाता है। इसका सही आंसर क्या होगा? बैरोमीटर। देखिए साथियों, आप लोग जो भी क्वेश्चन आते हैं एग्जाम्स में आप लोग जरूर शेयर कीजिएगा ताकि हमें भी हेल्प मिले आपको डिस्कशन करने में, आपको समझाने में। एक क्वेश्चन आज के शिफ्ट में पूछा गया था कि जैन धर्म के चौबीसवें तीर्थकार कौन थे। तो जैन धर्म के जो चौबीसवें तीर्थकार हैं सो महावीर स्वामी है। कौन है? महावीर स्वामी। इसका सही आंसर होगा महावीर स्वामी। एक क्वेश्चन आज के शिफ्ट में पूछा गया था कि खिलाफत आंदोलन की शुरुआत कब और कहाँ से हुई थी। देखिए कब हुई थी? उन्नीस सौ उन्नीस ईस्वी में। और कहाँ से हुई थी? तो टर्की से हुई। इसकी इसको ध्यान में रखिएगा, टर्की से हुई थी, ठीक है। अगला क्वेश्चन था कि राष्ट्रपति पर महाभियोग किस आर्टिकल के तहत लगाया जाता है। देखिए आर्टिकल जो है सो इकसठ, यानी कि आर्टिकल इकसठ जो है सो राष्ट्रपति पर महाभियोग लगाया जाता है। आज के क्वेश्चन एक और था कि I D N का फुल फॉर्म क्या है। देखिए I D N का जो फुल फॉर्म होता है इंटरनेशनलाइज्ड डोमेन नेम होगा, ठीक है। एक क्वेश्चन आज के एग्जाम्स में पूछा गया था कि दो हज़ार उन्नीस का भारत रत्न किसे मिला है। तो देखिए दो हज़ार उन्नीस में तीन लोगों को भारत रत्न मिला है। पहला है प्रणब मुखर्जी, दूसरा है भूपेन हजारिका, तीसरा है नानाजी देशमुख। आपके ऑप्शन में कैसे मतलब कौन से थे ये आपको बताना है और आपको ये समझना है कि आपके ऑप्शन में किस टाइप्स के थे। तीनों को मिला है, मैंने तीनों का बता दिया। एक क्वेश्चन आज के शिफ्ट में पूछा गया था कि कैलाश सत्यार्थी ने कौन सा अभियान शुरू किया है। देखिए कैलाश सत्यार्थी जो है सो बचपन बचाओ आंदोलन शुरुआत किए हैं, ठीक है। कब से? उन्नीस सौ अस्सी से। देखिए साथियों, जो भी नए हैं और इस चैनल पर पहली बार देख रहे हैं इस चैनल को, तो आप लोग को बता दें कि इस चैनल के द्वारा आपको मॉर्निंग में डेली करंट अफेयर के वीडियो अपलोड होते हैं। तो जो भी साथी डेली करंट अफेयर के क्वेश्चन देखना चाहते हैं अभी तुरंत इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि जब भी मॉर्निंग में वीडियो अपलोड हो तो आप उसको सही स, स, सही समय पर आप उसको देख सकते हैं, ठीक है। एन टी पी सी का एनालिसिस भी आपको इसी चैनल के द्वारा आपको एक्यूरेट मिलेगा। जितने भी क्वेश्चन होंगे सारे के सारे क्वेश्चन आपका श्योर होंगे, ठीक है। कोई आपको फेक जो क्वेश्चन होता है वो आपको हम प्रोवाइड नहीं करेंगे। एक क्वेश्चन है कि अशोक ने सांची का स्तूप बौद्ध स्मारक कहाँ बनवाया था। तो इसका सही आंसर क्या होगा? मध्य प्रदेश होगा, ठीक है।
एक क्वेश्चन आज के शिफ्ट में पूछा गया था कि बच्चा माँ के गर्भ में होता है तो उसे पोषण कहाँ से प्राप्त होता है, तो इसका सही आंसर क्या होगा? गर्भनाल से होगा, जिसे हम इंग्लिश में प्लेसेंटा कहेंगे। एक क्वेश्चन आज के एग्जाम में पूछा गया था कि साउंड एक कमरे से दूसरे कमरे में कमरे में सुनाई क्यों देता है, तो क्यों देता है? अपवर्तन के कारण। क्या होगा सही आंसर? अपवर्तन के कारण। एक क्वेश्चन था कि ध्वनि की तीव्रता किससे मापते हैं, तो ध्वनि की जो तीव्रता है सो डेसिबल में मापा जाता है। एक क्वेश्चन और था कि अर्थक्वेक भूकंप जो होता है, अर्थक्वेक मीन्स भूकंप ही होता है, ठीक है, तो भूकंप को मापने वाला यंत्र क्या कहलाता है, तो इसका सही आंसर होगा रिक्टर स्केल। जो भी सही आंसर किए हैं आप लोग बताइएगा कि कितने आप लोग सही आंसर किए हैं, यानी कि जो हम आपको आंसर बता रहे हैं इसमें आपको सिलेक्ट करना है कि आप लोग कितने सही आंसर कर पाए हैं, ठीक है। और साथ ही अगर कोई भी कंफ्यूजन हो तो आप कमेंट करके जरूर पूछ सकते हैं। आज के शिफ्ट में एक और क्वेश्चन पूछा गया था कि उन्नीस सौ उनतीस में असेंबली में बम किस किसने फेंका था, ठीक है, तो सही आंसर होगा भगत सिंह और बटुकेश्वर दत्त। देखिए बटुकेश्वर दत्त और भगत सिंह दोनों थे जो कि उन्नीस सौ उनतीस में असेंबली में बम फेंके गए थे, ठीक है। अगला क्वेश्चन था कि राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग के अध्यक्ष कौन है, तो इसका सही आंसर होगा H L Dattu. H L Dattu जो है राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग के अध्यक्ष हैं। एक क्वेश्चन था कि काली फाइव थाउजेंड इलेक्ट्रॉन एक्सेलरेटर कौन से संस्था के द्वारा बनाई गई है, इसका सही आंसर होगा डी आर डी ओ और बी ए आर सी दोनों संस्था के द्वारा बनाया गया है काली फाइव थाउजेंड इलेक्ट्रॉन। एक क्वेश्चन पूछा गया था आज के फर्स्ट शिफ्ट में कि दो हज़ार उन्नीस में किस बुक के लिए बुकर प्राइज दिया गया है। देखिए दो बुकों के लिए दिया गया था, पहला है the testament और दूसरा है गर्ल वीमेन अदर्स। एक क्वेश्चन पूछा गया था आज के शिफ्ट में कि महोत्सव पर्व कहाँ मनाया जाता है, ठीक है, ऑप्शन था आपका महाराष्ट्र, आंध्र प्रदेश, नागालैंड, गुजरात। देखिए साथियों इस क्वेश्चन में थोड़ा सा डाउट लग रहा है, क्या आपका यही क्वेश्चन था, ठीक है, आप लोग कमेंट करके जरूर बताइएगा। एक क्वेश्चन है कि इनमें से कौन सा सार्वजनिक क्षेत्र का नहीं है, तो इसका सही आंसर होगा आई सी आई सी। जो देखिए इसको समझिएगा, बी पी सी एल और आई सी आई सी आई दो ऑप्शन आपके थे, ठीक है, तो इनमें से कौन सा सार्वजनिक क्षेत्र नहीं है, उसका सही आंसर क्या होगा आई सी आई सी आई। एक क्वेश्चन आज के शिफ्ट में पूछा गया था कि इनमें से कौन सा वोलेटाइल मेमोरी है, इसका सही आंसर क्या होगा, रैम होगा, आर ए एम, इसको ध्यान में रखिएगा, आर ए एम। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, नामचारवा कामेंट क्या है, तो यह जो है हिमालय की एक पर्वत श्रेणी है, इसको ध्यान में रखिएगा। एक क्वेश्चन था कि चंद्रगुप्त फर्स्ट के बाद गद्दी पर कौन सा सम्राट बैठा था, तो इसका सही आंसर क्या होगा, समुद्रगुप्त, इसको ध्यान में रखिएगा, ठीक है। आने वाले शिफ्ट में हो सकता है कुछ कुछ क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं, क्योंकि हाँ इस वीडियो में भी, इस क्वेश्चन में भी एक क्वेश्चन पूछे गए, हम आगे आपको बताएंगे कौन ऐसा क्वेश्चन था जो कि रिपीट हुआ है। एक क्वेश्चन था कि मौलाना अब्दुल कलाम आज़ाद ट्रॉफी की शुरुआत कब कब शुरू हुई थी? तो इसका सही आंसर क्या होगा? उन्नीस सौ छप्पन से उन्नीस सौ सत्तावन के बीच में ये हुई थी। एक क्वेश्चन था आज के शिफ्ट में कि I am F में टोटल मेंबर्स कितने होते हैं। तो सबसे पहले समझिए कि I am F means होता क्या है। इसका सही तो इसका फुल फॉर्म है इंटरनेशनल मेमोरी फंड होगा, ठीक है, सॉरी इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड होगा, ठीक है। तो I am F के जो टोटल मेंबर्स है एक सौ नब्बे हैं। क्या है? एक सौ नब्बे। एक क्वेश्चन था कि हड्डी हड्डी को हड्डी से कौन जोड़ता है? इसका सही आंसर क्या होगा? लिगामेंट। लिगामेंट जो है सो हड्डी को हड्डी से जोड़ता है। चलिए तो मैथ देखिए जीके में जितने भी क्वेश्चन पूछे गए थे मैंने आपको डिस्कस कर दिया, ठीक है। अब चलते हैं मैथ में, देख लेते हैं कि कौन कौन से चैप्टर से कितने क्वेश्चन पूछे गए थे। देखिए हाइट एंड डिस्टेंस से आज के शिफ्ट में दो क्वेश्चन पूछे गए थे, मेंसुरेशन से दो से तीन क्वेश्चन पूछे गए थे, प्रॉफिट एंड लॉस से दो क्वेश्चन पूछे गए थे, सी I S I से दो क्वेश्चन था, परसेंटेज से एक क्वेश्चन था, एवरेज से एक क्वेश्चन था, ठीक है, मीन मीडियन मोड से दो क्वेश्चन था, डी I से एक क्वेश्चन था, टाइम एंड वर्क से दो क्वेश्चन था, ठीक है। यहाँ देखिए एल सी एम और एच सी एम से एक से दो क्वेश्चन पूछा गया था, बोर्ड मास सिंप्लीफिकेशन से भी एक क्वेश्चन पूछा गया था, ज्योमेट्री से दो क्वेश्चन पूछे गए थे, ठीक है। और चलिए अब रीजनिंग का देख लेते हैं। रीजनिंग में कथन और निष्कर्ष से एक क्वेश्चन पूछा गया था, सिलोगिज्म से एक क्वेश्चन पूछा गया था, सिटिंग अरेंजमेंट से एक क्वेश्चन पूछा गया था जिसमें सर्कुलर वाला था, जैसे होता है ना कि ए के सामने बी है, बी के बगल में सी है, इस टाइप्स के जो सर्कुलर का होता है रीजनिंग में सिटिंग अरेंजमेंट, उस टाइप्स के क्वेश्चन पूछे गए थे, ठीक है। ए से भी दो क्वेश्चन पूछा गया था, सीरीज से दो क्वेश्चन था, अल्फाबेटिकल से एक से दो क्वेश्चन था, डायरेक्शन से दो क्वेश्चन था, कोडिंग डिकोडिंग से तीन क्वेश्चन के आसपास में पूछा गया था, ठीक है। और वेन डायग्राम से भी दो क्वेश्चन पूछा गया था। जितने भी चैप्टर्स हैं हर एक चैप्टर से एक से दो क्वेश्चन पूछे गए हैं। तो जिनका भी एग्जाम्स नहीं हुआ है आप लोग एक बार अच्छी तरह से देख लीजिएगा और जितने भी एनालिसिस करते हैं आप लोग उसको ध्यान से देखिएगा, ठीक है। तो वीडियो कैसी लगी आप लोग जरूर बताइएगा और वीडियो को लाइक कीजिएगा जरूर, ताकि पता चले कि कितने स्टूडेंट्स इस एनालिसिस को आप लोग अच्छी तरह से देखते हैं, ताकि आने वाले एग्जाम्स में बहुत ज़्यादा आपको बेनिफिट मिले। और जो भी साथी डेली करंट अफेयर पढ़ना चाहते हैं तो वो अभी तुरंत इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि मॉर्निंग में डेली आपको करंट अफेयर के क्वेश्चंस मिलेंगे जो कि आने वाले और भी एनटीपीसी एग्जाम से लेकर किसी भी एग्जाम्स में आपको बेनिफिट मिलने वाला है। तो जय हिंद साथियों, फिर हम मिलते हैं आपको अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।